हेलो फ्रेंड्स, बिहार एसएससी जो आपका यहाँ पे सीजीएल का एग्जाम होने वाला है उसके लिए आपका बहुत ज़्यादा बेहद ज़रूरी आपका यहाँ पे bihar current अफेयर हो जाता है। तो आज हम देखने वाले हैं बिहार वस्तुनिष्ठ करंट अफेयर। आज की वीडियो में हम देखेंगे दोस्तों 200 क्वेश्चन देखेंगे और ये जो आपका 200 क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही बेहद ज़रूरी हो बिहार एसएससी सीजीएल के लिए, तो आप इसको देख करके जाइएगा। और रही बात इसका पीडीएफ के लिए, तो मैं आपको इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा दूंगा, आप इसका पीडीएफ भी अच्छे से आंसर के साथ ले पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अब क्या है कि अब आप सभी लोग के लिए कुछ नया कर, किया जा रहा है और आपको हर एक वीडियो का पीडीएफ प्रोवाइड किया जाएगा। तो पहला प्रश्न आपका यहाँ पे बोल रहा है कि 3 दिसंबर को भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जयंती मनाई गई है। उनका जन्म बिहार में कहाँ पर हुआ था? उनका जन्म बिहार में कहाँ पे हुआ था? तो जीरादेई में हुआ था। Ziradei option number C correct answer हो जाएगा। 5 दिसंबर से 9 दिसंबर 2022 तक Pataliputra sports common, sports complex Patna में कौन से जूनियर नेशनल सेपक, अ, सेपक टकरा चैंपियनशिप का आयोजन जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 26वीं। क्या हो जाएगा? 26वीं। किस राज्य द्वारा हाल ही में राज्य के सभी पालतू हाथियों को या फिर पालतू हाथियों की डीएनए, डीएनए प्रोफाइलिंग शुरू करने की घोषणा की गई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा बिहार में। कहाँ पे? बिहार में। बिहार के किस जिले की लक्ष्मी झा, लक्ष्मी झा एवरेस्ट बेस कैंप तक पहुंचने वाली बिहार की पहली महिला बन गई हैं? बिहार की पहली महिला बन गई हैं, उनका नाम आप सब लोग याद रखेंगे लक्ष्मी झा और सहरसा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Saharsa, option number A. Delhi में आयोजित, दिल्ली में आयोजित 65वीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप 2022 के महिलाओं की निशानेबाजी ट्रैप स्पर्धा में बिहार की श्रेयसी सिंह ने कौन सा पदक जीता है? श्रेयसी सिंह ने कौन सा पदक यहाँ पर जीता है? तो नाम याद रखेंगे पदक का कांस्य पदक। नाम याद रखेंगे इनका, देखिए ये कांस्य पदक जीता है और इनका नाम है श्रेयसी सिंह। क्या हो जाएगा? श्रेयसी सिंह। नवंबर 2022 के अंतिम सप्ताह में न्यूजीलैंड में आयोजित जूनियर कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में बिहार के किस बेटी ने 6 स्वर्ण पदक जीता है? तो बिहार के कौन सी बेटी ने 6 स्वर्ण पदक जीता है? तो कृति राज ने जीता है। Kriti Raj, option number A. हाल ही में लोकगीत गायिका मैथिली ठाकुर को बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। वे बिहार के किस जिले की रहने वाली हैं?
तो ये बिहार के मधुबनी जिले के रहने वाली हैं। ऑप्शन नंबर हमारा सी सही हो जाएगा। बिहार के किस राजनीतिक दल ने 28 नवंबर 2022 को अपना बाईसवां स्थापना दिवस मनाया है? बाईसवां स्थापना दिवस मनाया है तो ये आपका हो जाएगा लोजपा। क्या हो जाएगा? लोजपा इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा बोल रहा है कि हाल ही में कोलकाता में आयोजित रग्बी पंद्रह स्पर्धाओं में भारत बांग्लादेश को हराया है। इसमें बिहार के किस खिलाड़ी को मैन ऑफ the match यहाँ पे चुना गया है? तो हम इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ये रहा हमारा ऑप्शन। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा गौरव चौहान। गौरव चौहान। चलिए आगे हमारा प्रश्न बोल रहा है क्वेश्चन नंबर टेन, बिहार के किस जिले के बिंदेश्वर पाठक को निक्की एशिया पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा वैशाली। वैशाली इसका सही आंसर हो जाएगा। किस राज्य सरकार ने अल्पसंख्यक रोजगार ऋण योजना के तहत राज्य के अल्पसंख्यक लोगों को पाँच लाख रुपए तक ऋण उपलब्ध कराने का फैसला लिया है या फिर फैसला किया है? आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा नंबर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा बिहार। बिहार इसका उत्तर हो जाएगा। एशिया प्रसिद्ध हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला में बिहार के किस पहलवान को बिहार केसरी का सम्मान मिला है? बिहार केसरी का सम्मान किसको दिया गया है? तो शुभम कुमार को दिया गया है, याद रखेंगे। हाल ही में असम में आयोजित सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार ने कितने पदक अपने नाम किया है? बिहार ने अपने कितने पदक नाम किया है? तो करीबन नौ पदक अपने नाम किया है। बी इसका आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने किस जिले में गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत किया है? गंगा जल आपूर्ति योजना की शुरुआत किया है तो नालंदा इसका सही आंसर हो जाएगा। नवंबर की किस तिथि को बिहार में नशा मुक्ति दिवस मनाया गया है? नशा मुक्ति दिवस की अगर हम बात करते हैं तो यह हमारा मनाया गया है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 26 नवंबर को, 26 नवंबर को। हाल ही में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड के लिए बिहार के कितने कलाकारों का यहाँ पे चयन किया गया है? कितने कलाकारों का यहाँ पे चयन किया गया है? तो तेरह कलाकारों का यहाँ पे चयन किया गया है। सी आंसर हो जाएगा। टोक्यो जापान में आयोजित पैरा बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 के सिंगल्स में बिहार के प्रमोद भगत ने स्वर्ण पदक जीता है। वे किस जिले से संबंधित हैं? तो वे कौन से जिले से संबंधित है? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वैशाली जिला से। वैशाली जिला ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। हाल ही में बोधगया में राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित सरस्वती सम्मान समारोह में कितने शिक्षक शिक्षिकाओं को सम्मानित किया गया है? तो इसका हम ऑप्शन देख लेते हैं। इसका ऑप्शन आपका कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है। तो करेक्ट आंसर आपका 18 का हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 100, 100 इसका उत्तर हो जाएगा।
आगे है केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी द्वारा 14 नवंबर 2022 को आमस आमस दरभंगा एक्सप्रेसवे की आधारशिला रखी गई है। यह एक्सप्रेस बिहार के कितने जिलों से होकर के गुजरेगी? तो दोस्तों ये हमारा जो गुजरेगा सत्रह सॉरी सात जिलों से होकर गुजरेगा, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिले में माँ सीता की दो सौ इक्यावन फीट की प्रतिमा का निर्माण होगा जो विश्व में माता सीता की सबसे बड़ी प्रतिमा होगी? आंसर हो जाएगा सीतामढ़ी। क्या हो जाएगा? Sitamarhi, option number C. Rugby Asian championship के लिए बिहार रग्बी के किस कोच का चयन भारतीय रग्बी फुटबॉल टीम में हुआ है? आंसर हो जाएगा गौरव चौहान। गौरव चौहान। हाल ही में बिहार में स्थित किस बिजली संयंत्र को स्वर्ण शक्ति अवार्ड से सम्मानित किया गया है? स्वर्ण शक्ति, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कहलगांव बिजली संयंत्र हो जाएगा। आप इसको अच्छे से नोट करेंगे। गुवाहाटी असम में आयोजित सैंतीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 के भाला फेंक प्रतिस्पर्धा के अंडर 14 वर्ग में प्रदीप कुमार ने कौन सा पदक बिहार को दिलाया है? तो प्रदीप कुमार ने कौन सा पदक दिलाया है? तो कांस्य पदक। कौन सा पदक? कांस्य पदक, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में आयोजित तैंतीसवां east zone junior athletics championship 2022 में बिहार की निशी कुमारी ने कौन सा पदक अपने नाम किया है? तो अगर हम बात करते हैं तो यह हमारा स्वर्ण पदक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे प्रश्न है, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित बिहार के लोक गायक व संगीतकार ब्रज किशोर दुबे का हाल ही में निधन हो गया है। उन्हें किस वर्ष पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? आंसर हो जाएगा 2017 में। 2017 में। 13 नवंबर 2022 को पटना में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भारत के किस पूर्व प्रधानमंत्री की प्रतिमा का अनावरण किया है? आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में सैंतीसवें राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप के डिस्कस थ्रो यानी चक्का फेंक में बिहार के किस बेटी ने कांस्य पदक जीता है? तो दोस्तों आंसर याद रखेंगे सोनी कुमारी। सोनी कुमारी। देखिए वीडियो को लाइक करते चलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि अब इसी प्रकार से रोजाना आप सभी लोग को वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा, वो भी पीडीएफ के साथ। तो पीडीएफ का जो, जो टेलीग्राम बनाया जाएगा, अभी चैनल भी बना नहीं है, तो जैसे ही बन जाता है आप सभी लोग को लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। बिहार सरकार ने हाल ही में पढ़ाई पर खर्च का बजट 21% से बढ़ा करके कितना करने का फैसला किया है?
तो इसका ऑप्शन आपका कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है। आंसर हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत। पहले इक्कीस था, अब इसको बढ़ा करके पच्चीस परसेंट कर दिया गया है। किस राज्य सरकार की घोषणा के अनुसार अब सरकारी स्कूलों में पाँच दिन पढ़ाई और शनिवार को no bag day, no bag day होगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिहार में। कहाँ पे? बिहार में। दरभंगा एयरपोर्ट की सुरक्षा को देखते हुए एयरपोर्ट परिसर में अचानक आ जाने यानी अचानक आ जाने वाले जंगली जानवरों को गोली मारे जाने का आदेश दिया गया है। बताएं कि दरभंगा एयरपोर्ट की शुरुआत जो है कब हुआ था? आंसर हो जाएगा आठ नवंबर दो हज़ार बीस में, आठ नवंबर दो हज़ार बीस में। जूनियर नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप में बिहार के होनहार खिलाड़ी जसवंत सरोज ने कौन सा पदक जीता है? देखिए जसवंत सरोज की बात करते हैं तो इन्होंने जीता है रजत पदक। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य के हर जिले में भूकंप क्लिनिक खोलने का फैसला किया है? भूकंप क्लिनिक। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिहार में। Bihar option number A. Bihar राज्य बैडमिंटन एसोसिएशन के बैनर तले बैनर तले राज्य स्तरीय बैडमिंटन रैंकिंग टूर्नामेंट का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया है? आंसर हो जाएगा गया में किया गया है। कहाँ पे? गया में। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नर्सिंग के क्षेत्र के सर्वोच्च सम्मान फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड से बिहार के किस नर्स को नवाजा है? बिहार के कौन से नर्स को नवाजा है? तो नाजिया परवीन, नाजिया परवीन। हाल ही में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी बहु प्रतिशिक्ष-, बहुप्रतिक्षित परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स रिपोर्ट द्वारा बीस इक्कीस में बिहार को किस लेवल में रखा गया है? बिहार के कौन से लेवल में रखा गया है? तो लेवल फाइव में रखा गया है, लेवल फाइव में। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा सात नवंबर दो हज़ार बाईस को जारी आंकड़ों के अनुसार सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहरों में बिहार का कौन सा शहर जो है पूरे भारत में शीर्ष पर है? तो कौन सा शहर है जो पूरे भारत में शीर्ष पर है? तो कटिहार हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Katihar, option number C. Chhattisgarh में आयोजित दूसरे national open under 23 athletics championship 2022 में बिहार की अंजनी कुमारी ने कौन सा पदक जीता है? तो कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। विश्वविख्यात हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेला का उद्घाटन कितने वर्षों के बाद 6 नवंबर 2022 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किया गया है? तो यह आंसर हो जाएगा सत्रह वर्ष। सत्रह वर्ष इसका सही आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से नोट डाउन करेंगे। हाल ही में भारत की अंडर ट्वेंटी रग्बी टीम में बिहार के कितने खिलाड़ियों का यहाँ पे चयन हुआ है?
आंसर हो जाएगा पाँच खिलाड़ियों का चयन किया गया है अंडर ट्वेंटी रग्बी टीम में, याद रखेंगे। कौन सा राज्य सरकार राज्य के विधवाओं की आर्थिक संकट को दूर करने के लिए लक्ष्मीबाई सोशल सिक्योरिटी योजना का क्रियान्वयन कर रही है? आंसर हो जाएगा Bihar, option number D correct हो जाएगा। नीति आयोग द्वारा जारी डेल्टा रैंकिंग में बिहार का कौन सा जिला स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रथम पर आया हुआ है? देखिए स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो आपका प्रथम पे आया हुआ है यह आपका बेगूसराय आया हुआ है। ऑप्शन नंबर हमारा ए सही हो जाएगा। श्रीनगर में आयोजित इकतीसवीं सीनियर नेशनल वुशु यानी पुरुष या फिर महिला स्पर्धा में बिहार के कुल कितने पदक अपने नाम किया है? आंसर हो जाएगा पाँच पदक, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश पर केंद्रीय वित्त मंत्रालय के व्यय विभाग ने बिहार के लिए कितनी राशि जारी किया है? बिहार के लिए कितनी राशि जारी किया गया है? आंसर हो जाएगा 43 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 7.35 करोड़ रुपया हो जाएगा। आप इसको नोट करेंगे। बिहार के एकमात्र टाइगर रिजर्व में किस तिथि से टाइगर सफारी का शुभारंभ किया गया है? कौन से तिथि से? तो ये हमारा तिथि है 1 नवंबर 2022 को, 1 नवंबर 2022 को। हाल ही के घोषणा के अनुसार किस राज्य के सरकारी विश्व सरकारी विद्यालयों में रिजल्ट डे मनाया गया है? देखिए रिजल्ट डे मनाया गया है बिहार में। कहाँ पे? Bihar, option number A. हाल ही में बिहार के किस जिले के प्रज्वल प्रज्वल पांडे को ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कृषि प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की कोर टीम में शामिल किया गया है? ऋषि सुनक की कोर टीम में शामिल किया गया है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सिवान, इसका उत्तर हो जाएगा। नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स के नवीनतम 19 अक्टूबर 2022 के आंकड़ों के मुताबिक बिहार का सबसे वायु प्रदूषित जिला कौन सा है? तो वायु प्रदूषित के बारे में पूछ रहा है तो ये आपका पूर्णिया जिला हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में टेंडर के अनुसार पीएम गतिशक्ति मिशन के तहत अत्याधुनिक कार्गो टर्मिनल का जो निर्माण है अडानी ग्रुप द्वारा बिहार में कहां पर किया जाएगा? तो बिहार में कहां पर किया जाएगा? तो ये आपका पूसा में किया जाएगा। पूसा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न है, अक्टूबर 2022 में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के के द्वारा कितने करोड़ की लागत वाली 24 योजनाओं का उद्घाटन जो है किया गया है? 24। आंसर हो जाएगा 50 का ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दो सौ चौबीस दशमलव एक नौ करोड़ हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। हाल ही में घोषणा के अनुसार बिहार के किस जिले के चिनारी में एथेनॉल प्लांट स्थापित किया जाएगा? एथेनॉल प्लांट। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रोहतास, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि बीसीसीआई की ओर से आयोजित होने वाली women's under 19 T twenty challenge trophy के चैलेंजर की ट्रॉफी के बिहार से किस एकमात्र खिलाड़ी का चयन किया गया है, बताइएगा। आंसर हो जाएगा option number C, Yashita Singh. Yashita Singh. America की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने हाल ही में दुनिया भर के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों की सूची जारी किया है। इस सूची में आईआईटी पटना के कितने प्रोफेसर जो है इसमें शामिल हैं? तो इसमें कितने प्रोफेसर शामिल हैं? तो बारह, बारह यानी ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की कौन सी जयंती 11 अक्टूबर 2022 को मनाई गई है? तो ये दोस्तों ये मनाया गया है आपका चौबीस सॉरी चौवालीसवीं जयंती, चौवालीसवीं जयंती ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे 54 है ना, तो चौवालीसवीं नहीं होगा, एक सौ बीसवीं जयंती हो जाएगा, माफ़ कीजिएगा। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। लालू प्रसाद यादव, लालू प्रसाद यादव कौन सी बार राजद का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुने गए हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बारहवीं बार, बारहवीं बार। हाल ही में नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी द्वारा वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के एक आदमखोर बाघ को मारने का आदेश जारी किया गया है। बताएं कि इस बाघ की पहचान किस नाम से हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा टी एक सौ पाँच, टी एक सौ पाँच। हाल ही में centre for monitoring Indian economy के नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार सितंबर 2022 में बिहार की बेरोज-, बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत है? तो इसकी जो बेरोजगारी दर की अगर हम बात करते हैं तो 11.40% हो जाएगा। Option number C correct answer हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न है, किस राज्य की टीम ने पच्चीसवें सब जूनियर सेपक टकरा नेशनल चैंपियनशिप का खिताब जीता है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए बिहार, इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में हाल ही में बिहार के किस जिले की अनिशा दुबे ने माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप पर 18,000 की चोटी पर चढ़ाई करने, करते हुए तिरंगा फहराया है? दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जमुई, इसका उत्तर हो जाएगा। 8 अक्टूबर 2022 को किनकी चौवालीसवीं पुण्यतिथि मनाई है, बताइएगा। तो ये मनाया गया है जयप्रकाश नारायण का, Jayaprakash Narayan option number B. किस स्थान पर हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जयप्रकाश नारायण की 15 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया है? आंसर हो जाएगा option number A Sitab Diara, Sitab Diara इसका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में गुजरात में आयोजित 36वें राष्ट्रीय खेलों में बिहार ने कितने मेडल अपने नाम किया है? तो आप सभी लोग याद रखेंगे 52 का करेक्ट आंसर हो जाएगा 31 मेडल। क्या हो जाएगा? 31 मेडल। चलिए आगे प्रश्न है, हाल ही में बिहार का कौन सा जिला पहला 100 यानी 100% डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है? डिजिटल बैंकिंग, तो देखिए इसका दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जहानाबाद। क्या हो जाएगा? जहानाबाद। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अभी देखिए हम इसका सिर्फ 100 क्वेश्चन ही देखेंगे क्योंकि बाहर थोड़ा सा बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा है, तो इसकी वजह से हम सिर्फ आज 100 क्वेश्चन देखेंगे।
देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा 64 का ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे, इसको हम पढ़ लेते हैं अच्छे तरीके से। बोला कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2021-22 में बिहारियों की सालाना आय में कितने प्रतिशत की यहाँ पे वृद्धि हुई है? दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 9.4 परसेंट, 9.4 परसेंट। हाल ही में 23 सितंबर 2022 को रामधारी सिंह दिनकर को 114वीं जयंती मनाई गई है। उनका जन्म जो है कहाँ पे हुआ था? उनका जन्म जो है दोस्तों ये हुआ था यानी का यानी Simaria Begusarai. Option number A सही हो जाएगा। बिहार कृषि विभाग द्वारा पैक हाउस के निर्माण पर व्यक्तिगत उद्यमी या किसानों को कितने प्रतिशत सब्सिडी देने की घोषणा की गई है? तो उनको 50% सब्सिडी देने की घोषणा किया गया है। ए इस, सी इसका सही आंसर हो जाएगा, आप याद रखेंगे। हाल ही में बिहार के किस जिले के पद्मश्री पुरस्कार विजेता कलाराम कला सॉरी कलाकार रामचंद्र मांझी का निधन हुआ है? आंसर हो जाएगा सारण। सारण यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस जिले के गांव काक काकरकुंड के रहने वाले मुकेश कुमार का चयन इंडियन क्रिकेट टीम में हुआ है? इंडियन क्रिकेट टीम में हुआ है तो गोपालगंज इसका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस बिहारी बॉलीवुड अभिनेता अभिनेत्री को चुनाव आयोग ने अपना नेशनल आइकॉन बनाया है? चुनाव आयोग ने। आंसर हो जाएगा option number B Pankaj Tripathi. Pankaj Tripathi, आप इसको अच्छे से नोट करेंगे। आगे हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नंबर, दिल्ली में आयोजित हुए सैंतीसवें स्टेट शूटिंग चैंपियनशिप दिल्ली में आयोजित हुए सैंतीसवें टेस्ट शूटिंग चैंपियनशिप में बिहार के किस जिले के शीर्ष पांडे ने गोल्ड मेडल जीता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गोपालगंज। क्या हो जाएगा? गोपालगंज। बिहार के ऋतिक आनंद ने पटाया यानी थाईलैंड में आयोजित छठे Asia Pacific deaf badminton championship के मिक्स्ड डबल में कौन सा यहाँ पे मेडल जीता है, अपने नाम किया है? सही आंसर आपका 71 का हो जाएगा गोल्ड मेडल। याद रखेंगे gold medal A correct answer हो जाएगा। हाल ही में तैंतीसवीं जोन जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में बिहार को पहला गोल्ड किसने दिलाया है? देखिए बिहार को जो पहला गोल्ड दिलाया है जो दोस्तों राजन महतो ने, राजन महतो। बिहार के किस जिले में फल्गु नदी पर भारत के सबसे बड़े रबर डैम का उद्घाटन जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गया। याद रखेंगे गया में। हाल ही में बिहार के किस जिले के प्रोफेसर अरुण कुमार झा को विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा मधुबनी। याद रखेंगे मधुबनी। देश के तेरह तेरह पूर्वी राज्यों के बीच आयोजित हुई तैंतीसवें east zone junior athletics championship 2022 में बिहार तिहत्तरवें देखिए आगे प्रश्न हमारा है कि देश के तेरह देश के तेरह पूर्वी राज्यों के बीच आयोजित हुई तैंतीसवें east zone junior athletics championship 2022 में बिहार तिहत्तर मेडल के साथ पदक तालिका में कितने स्थान पर रहा है? तो यह हमारा जो बिहार रहा है दूसरे स्थान पर रहा है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। हाल ही में बिस्मिल्लाह खां अंतर्राष्ट्रीय सम्मान समारोह 2022 का आयोजन जो है कहाँ पे किया गया है? तो दोस्तों इसका उत्तर हो जाएगा पटना में। कहाँ पे? पटना। हाल ही में Nalanda dairy C A C A S यानी कन्फर्ट कन्फर्मिटी असेसमेंट स्कीम मा, स्कीम मार्क पाने वाली भारत की कौन सी डेयरी बन गई है? तो ये आपका डेयरी बना है पहला, यानी ऑप्शन नंबर ए। बिहार के किस रेलवे स्टेशन को हाल ही में ग्रीन रेलवे स्टेशन परियोजना के तहत सिल्वर रेटिंग प्रदान किया गया है? सिल्वर रेटिंग। आंसर हो जाएगा Bhagalpur railway station, option number B correct हो जाएगा। आगे प्रश्न है, हाल ही में अफ्रीका ने जोहान्सबर्ग के कितने जानवर को बिहार यानी पटना जू ले जाने की यहाँ पे मंजूरी किया है? दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छत्तीस, याद रखेंगे छत्तीस। चलिए आगे हमारा प्रश्न है कि राष्ट्रीय स्तर पर इंस्पायर अवार्ड मानक योजना के तहत बिहार की किस छात्रा का यहाँ पे चयन किया गया है? तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका निहारिका कुमारी हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। शिक्षक दिवस 2022 के अवसर पर 5 सितंबर को बिहार के कितने, याद रखेंगे, कितने शिक्षकों को राजकीय शिक्षक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बी से इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेपाल के पोखरा में आयोजित नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप में मोहम्मद गुफरान ने स्वर्ण पदक जीता है। वे बिहार के किस जिले के निवासी हैं? ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए दोस्तों, ये आपका अररिया जिला हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। हाल ही में आयोजित सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2022 में बिहार के किस अभिनेता को सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा option number A Pankaj Tripathi. Pankaj Tripathi. Kerala के कालीकट में आयोजित इक्कीसवीं जूनियर नेशनल वुशु चैंपियनशिप में बिहार टीम ने कितने पदक जीते हैं? तो बिहार टीम ने जीते हैं एक स्वर्ण पदक, एक रजत और पांच कांस्य पदक अपने नाम किया है। बिहार सरकार की हाल ही के घोषणा के अनुसार राज्य में कितने बाजार समितियां विकसित किए जाएंगे? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चौवन समितियां, याद रखेंगे चौवन समितियां। बिहार के किस जिले में स्थित प्रसिद्ध विष्णुपद मंदिर में प्रवेश करने वाले मंत्री इसराइल इसराइल मसूदी मंसूरी के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में शिकायत दर्ज किया गया है?
आंसर हो जाएगा गया। गया इसका सही आंसर हो जाएगा। थाईलैंड के पटाया में आयोजित पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल 2022 में बिहार के शटलर प्रमोद भगत और सुकांत कदम महाराष्ट्र की जोड़ी ने कौन सा मेडल अपने आ, मतलब मेडल जीता है, अपने नाम किया है? आंसर हो जाएगा option number A gold medal. याद रखेंगे गोल्ड मेडल। हाल ही में आयोजित बिहार राज्य स्तरीय मेजर ध्यानचंद्र हॉकी बालिका अंडर 17 प्रतियोगिता को किस टीम ने जीता है? तो टीम का नाम याद रखेंगे Patna team, option number A. हाल ही में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री दारोगा प्रसाद राय की जयंती मनाई गई है। वे बिहार के कौन से मुख्यमंत्री थे? तो इसका ऑप्शन आपका कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है। आंसर आपका हो जाएगा 89 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी दसवें वे थे। ठीक है, बिहार सरकार ने खेल दिवस के अवसर पर 29 अगस्त 2022 को राज्य के कितने खिलाड़ियों और शिक्षकों को सम्मानित किया है? आंसर हो जाएगा 211 खिलाड़ी और 6 शिक्षक हो जाएगा। इसको आप अच्छे से याद रखेंगे। हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार प्रधानमंत्री आवास योजना से घर बनाने वालों में बिहार में कौन सा जिला जो है पहले स्थान पर रहा है? तो ये कौन सा जिला जो है पहले स्थान पर रहा है? तो ये किशनगंज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से बिहार के किस शिक्षक को सम्मानित किया जाएगा? आंसर नोट करेंगे। आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से एक और बी, यानी ए और बी दोनों हो जाएगा, निशी कुमारी हो जाएगा और सौरभ सुमन हो जाएगा। हाल ही में करकट जलप्रपात चर्चा में रहा है, यह बिहार के किस जिले में स्थित है? तो यह बिहार के आपके कौन से जिले में स्थित है? तो कैमूर जिला, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में सीएम नीतीश कुमार ने किन दो जिलों में गंगा नदी से हो रहे कटाव को रोकने के लिए रोडमैप बनाने का यहाँ पे निर्देश दिया है? आंसर हो जाएगा भागलपुर व कटिहार, भागलपुर व कटिहार। हाल ही में बिहार के किस विभाग या फिर बोर्ड ने अपना डाटा सेंटर स्थापित किया है? डाटा सेंटर, तो यह आपका हो जाएगा शिक्षा बोर्ड। क्या हो जाएगा? शिक्षा बोर्ड। हाल ही में बिहार के अभिषेक कुमार ने पैंसठवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी प्रतियोगिता की 50 मीटर प्रोन डेफ स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। यह बिहार के किस जिले से संबंधित है? तो यह बिहार के कौन सा जिला से संबंधित है? तो यह हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पटना जिला। अगला है सतलज जल विद्युत निगम लिमिटेड बिहार के किन दो जिलों में 200 मेगावाट सौर ऊर्जा उत्पाद करने वाली परियोजना की शुरुआत करेगी? आंसर हो जाएगा बांका व जमुई, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। हाल ही में सीएम नीतीश कुमार ने किस नदी की पुरानी धार को पुनर्जीवित करने का योजना का निरीक्षक यहाँ पे किया है? आंसर हो जाएगा लखनदेई, याद रखेंगे लखनदेई। आगे हमारा प्रश्न है कि मधुबनी पेंटिंग की कृति कृष्ण लीला के लिए किसे राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा 99 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा विभा लाल, विभा लाल याद रखेंगे। बिहार के कितने जिलों में किसानों को मखाना की खेती के लिए 75% अनुदान दिया जा रहा है? मखाना की खेती के लिए आंसर हो जाएगा 11, 11 इसका सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे 11 जिलों में। तो फ्रेंड्स आप, आप सभी लोग के लिए आज सौ परसेंट, सौ क्वेश्चन करवाया जा रहा है, क्योंकि थोड़ा सा बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो रहा है बाहर, इसके वजह से। इसके आगे मैं 101 से लेकर के 200 क्वेश्चन में कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं बिहार स्पेशल का करंट अफेयर और ये आपका स्पीडी का न्यू एडिशन का करंट अफेयर है, ठीक है। इसमें अगर हम बात कर लेते हैं तो हमारा करीबन ग्यारह, ग्यारह सौ अस्सी करीबन इसमें आपका एम सी क्यू यानी क्वेश्चन दिया हुआ है। तो हमने कल इसका 100 क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिया था आपको, अगर आप नहीं देखे हैं तो उसको देख लीजिएगा। आज हम देखेंगे इसका 101 क्वेश्चन से हम इसको शुरू करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप वहां से इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर पाएंगे। पहला प्रश्न यानी 101 नंबर से कि राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 से बिहार के किन शिक्षक को सम्मानित किया जाएगा? बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। तो उपयुक्त तो दोनों हो जाएगा, निशी कुमारी हो जाएगा और सौरव सुमन हो जाएगा। हाल ही में बिहार विधान परिषद के नए सभापति कौन निर्वाचित हुए हैं? ये कौन है हुए हैं? देवेश, देवेश चंद्र ठाकुर, देवेश चंद्र ठाकुर। हाल ही में पटना में आयोजित बिहार राज्य, राज्य स्तरीय मेजर ध्यानचंद्र हॉकी बालिका अंडर 17 प्रतियोगिता को किस टीम ने जीता है? ये कौन से टीम ने जीता है? तो Patna, Patna team, option number A. Bihar के किस जिले में स्थित विष्णुपद मंदिर में प्रवेश करने वाली मंत्री इसराइल मंसूरी के खिलाफ मुजफ्फरपुर कोर्ट में शिकायत दर्ज किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गया। हाल ही में बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा सम्राट चौधरी, ऑप्शन नंबर बी। छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस 2022 के अवसर पर गांधी मैदान पटना में निकाली गई 9 झांकियों में किस विभाग की झांकी को प-, पहला स्थान प्राप्त हुआ है? आंसर हो जाएगा कृषि विभाग को पहला स्थान प्राप्त हुआ है। बिहार के किस कलाकार की पेंटिंग को Limca book of world record में शामिल किया गया है? आंसर हो जाएगा राजीव राव, राजीव राज। देश का सबसे बड़ा जूट और नेचुरल फाइबर पार्क बिहार के किस जिला में स्थापित किया जा रहा है?
आंसर हो जाएगा पूर्णिया, ऑप्शन नंबर ए। ग्रामीण विकास विभाग ने वर्ष 2022 की प्रथम तिमाही अप्रैल से जुलाई में मनरेगा के तहत जिलों के प्रदर्शन रिपोर्ट जारी किया है। इस रिपोर्ट में बिहार का कौन सा जिला राज्य में पहले स्थान पर आया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हमारा बक्सर। बिहार के किस जिले में बच्चे के सपने साकार करने के लिए नटखट साइंस लैब खोली गई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भागलपुर। बिहार के किस जिला में स्थित चनपटिया स्टार्टअप जोन से मलेशिया, इंडोनेशिया, कतर और दुबई से कपड़े का निर्यात किया जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पूर्वी चंपारण। पूर्वी चंपारण। राज्य के सभी भूमिहीन लोगों को कितने डिसमिल डिसमिल जमीन देने की घोषणा की गई है? आंसर हो जाएगा बारह का ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर बारह का हो जाएगा ए, पाँच डिसमिल। पाँच डिसमिल इसका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस उत्पाद को जीआई टैग मिला है? आंसर हो जाएगा मिथिला मखाना। मिथिला मखाना। बिहार में सहजन की खेती पर प्रति एकड़ कितने रुपए का अनुदान देने का फैसला राज्य सरकार के द्वारा किया गया है? आंसर हो जाएगा पाँच हजार। पाँच हजार यहाँ पे हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, प्रति एकड़। किस अध्यादेश के अंतर्गत नगर निकाय चुनाव में आम जनता नगर निकाय निकाय नगर के मेयर और डिप्टी मेयर के साथ विभिन्न नगर निकायों के प्रमुखों का चुनाव करेगा? आंसर हो जाएगा बिहार नगरपालिका संशोधन अध्यादेश 2022। बिहार किस खिलाड़ी ने बिहार किस खिलाड़ी ने राष्ट्रीय ग्रेप, ग्रेपलिंग कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता है? आंसर हो जाएगा भूषण कुमार महतो। भूषण कुमार महतो। बिहार इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? आंसर हो जाएगा Arun Agarwal. Arun Agarwal, option number C. हाल ही में बिहार सरकार द्वारा बाल विवाह तथा दहेज प्रथा को समाप्त करने के उद्देश्य से किस अभियान की शुरुआत की गई है? आंसर हो जाएगा समाज सुधार अभियान। समाज सुधार अभियान। हाल ही में किस राज्य सरकार ने डिजिटल भूमि अभिलेख को अभिलेख की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू करने की घोषणा किया है? आंसर हो जाएगा बिहार, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
भारत में पहली बार वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी बिहार के किस स्थान को दिया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नालंदा, याद रखेंगे। हाल ही में पर्यटन विभाग बिहार सरकार के द्वारा शेरशाह सूरी महोत्सव का आयोजन जो है कहाँ पर किया गया था? आंसर हो जाएगा रोहतास में। कहाँ पे? Rohtas, option number C. Bihar के किस स्थान पर IT city विकसित किया जाएगा? IT city विकसित किया जाएगा तो ये किया जाएगा राजगीर में, Rajgir, option number C. World robotics championship में बिहार के कितने छात्रों का चयन किया हुआ है? आंसर हो जाएगा छः, छः छात्रों का यहाँ पे चयन हुआ है। हाल ही में बिहार के किस खिलाड़ी का चयन Asia Pacific deaf badminton championship के छठे संस्करण में किया गया है? आंसर हो जाएगा ऋतिक आनंद, ऋतिक आनंद। साल यानी हाल ही में राज्य सरकार ने पच्चीस सौ, पच्चीस सौ साल पुरानी साइक्लोपियन वाल के लिए यूनेस्को के हेरिटेज स्थल के मांग के लिए प्रस्ताव भेजा है। यह बिहार के किस स्थान पर है? तो यह बिहार के आपको राजगीर में देखने को मिलता है। ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। हाल ही में बिहार के पुनौरा धाम को स्वदेश दर्शन योजना के रामायण सर्किट में शामिल किया गया है। यह, यह किस जिला में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सीमा, सीमागढ़ी हो जाएगा। सीतामढ़ी यहाँ पे होना चाहिए था, सीतागढ़ी, सीतामढ़ी इस तरीके से। हाल ही में बिहार परिषद के कबीर वाटिका में नवनिर्मित दो सौवां सत्र स्मृति का स्तंभ का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? आंसर हो जाएगा option number B, Nitish Kumar, Nitish Kumar. किस मैथिली फिल्म का कान फिल्म फेस्टिवल में शामिल किया गया था? आंसर हो जाएगा धोइन। क्या हो जाएगा? धोइन। बिहार के किस स्थान पर लॉजिस्टिक पार्क विकसित किया जाएगा? लॉजिस्टिक पार्क तो बिहटा में किया जाएगा, फतुहा में किया जाएगा और रक्सौल में किया जाएगा। तो ऑप्शन की बात करते हैं तो ऑप्शन हमारा सभी सही हो जाएगा। हाल ही में आई पुस्तक the legend of Birsa Munda के लेखक कौन है? आंसर हो जाएगा अंकिता वर्मा, तुहिन ए सिन्हा। ऑप्शन हमारा हो जाएगा उपयुक्त दोनों। हाल ही में बिहार के किस जिला में विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सा अपशिष्ट भस्म की स्थापना की गई है?
ऑप्शन क्या होगा इसका? 131 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा बक्सर, बक्सर करेक्ट हो जाएगा। किस जिला में भिखारियों द्वारा स्थापित बैंक बैंक राष्ट्रीय स्तर पर चर्चा में है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मुजफ्फरपुर। हाल ही में बिहार के किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक गीत यहाँ पे देखिए देखिए फिर से पढ़ लेते हैं कि हाल ही में बिहार के किस भाषा के प्रसिद्ध लेखक गीतकार रविन्द्रनाथ ठाकुर का निधन हुआ हो गया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैथिली। 22 मई 2022 को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के अवसर पर बिहार के पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के द्वारा कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाएगा 34 का option number D Bihar heritage tree application. Bihar के किस जिला में बुद्ध सम्यक दर्शन संग्रहालय एवं बुद्ध स्मृति स्तूप का निर्माण यहाँ पे किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वैशाली। क्या हो जाएगा? वैशाली। हाल ही में बिहार के किस कॉलेज को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की ओर से स्टडी इन इंडिया प्रोग्राम के तहत चयनित किया गया है? आंसर हो जाएगा Patna women's college, Patna women's college. Bihar में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय पितृपक्ष मेला का आयोजन किया जाएगा? आंसर हो जाएगा option number C Punpun, Punpun correct answer हो जाएगा। बिहार का नीमा गांव में फिल्म सिटी का निर्माण किया जा रहा है, यह कहां पर स्थित है? आंसर हो जाएगा राजगीर में स्थित है, राजगीर। 17 अगस्त को दशरथ मांझी महोत्सव 2022 का आयोजन बिहार के किस जिला में किया जाएगा या फिर किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी गया में। बिहार दिवस के अवसर पर हापर, हापर यानी हॉपर कोलिंस इंडिया द्वारा किस पुस्तक की घोषणा की गई थी? The book of Bihari literature का यहाँ पे घोषणा किया गया था। आंसर हमारा सी हो जाएगा। हाल ही में जारी चौथे चौथे राज्य स्वास्थ्य सूचकांक में बड़े राज्यों की सूची में बिहार का कौन सा स्थान आया है? नीचे से दूसरा यानी सेकंड आपका यहाँ पे ऑप्शन आया है, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। बिहार के बिहार के किस जिला में बिहार का पहला तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र विस्तारित किया जाएगा?
आंसर हो जाएगा option number C Darbhanga. M R D M R D A India Today best university ranking 2022 के अंतर्गत पटना विश्वविद्यालय को भारत में कौन सा स्थान मिला है? तो इसको स्थान मिला है 25वां स्थान, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। बिहार में बन, बनी नई सरकार में कुल कितने मंत्रियों ने शपथ लिया है? आंसर हो जाएगा फोर्टी फोर का option number A thirty one. हाल ही में जल जीवन हरियाली अभियान को विस्तार करने के लिए कितने करोड़ रुपए की स्वीकृति दिया गया है? आंसर हो जाएगा बारह हजार पाँच सौ तिरसठ crore, option number C correct हो जाएगा। राज्य के लोगों को मानचित्र सहित भूमि संबंधित डिजिटल दस्तावेज को घर पहुंचाने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य बना है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पहला देश बना है। बिहार के किस जिले में कोसी नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा सुपौल, ऑप्शन नंबर सी। केंद्रीय केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मंडाविया ने बिहार के किस स्थान में F S S A I की राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है? आंसर हो जाएगा option number C Raxaul, option number C हो जाएगा। स्पोर्ट्स स्टार एसएस अवार्ड 2022 का सम्मान के अंतर्गत किस खिलाड़ी को विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा Pramod Bhagat, option number B. हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को हैंडबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा Braj Kishore Sharma, Braj Kishore Sharma, option number D. भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने बिहार के किस जिले में दो सौ बाईस दशमलव आठ आठ मिलियन टन सोने का भंडार पाए जाने की पुष्टि किया है? आंसर हो जाएगा Jamui, option number B. Bihar सरकार ने हाल ही में मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा किया है? आंसर हो जाएगा 152 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 33 प्रतिशत। हाल ही में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार के कितने पुलिसकर्मियों को विभिन्न पदकों से सम्मानित किया गया है?
आंसर हो जाएगा 26 पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया है, बी सही हो जाएगा। बिहार के किस अस्पताल में नेशनल कैंसर मैनेजमेंट सेंटर स्थापित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा AIIMS Patna, option number B. Bihar के किस व्यक्ति को global leader of the year 2021-22 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा Sunaina Singh, option number C. Patna और सोनपुर के बीच किस टापू पर मां गंगा की 101 मीटर ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी? आंसर हो जाएगा Sabalpur, option number B. Bihar राज्य का नया मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा आमिर सुबहानी, आमिर सुबहानी। बिहार की किस महिला को ग्रामीण और वंचित महिलाओं को सशक्त बनाने में उत्कृष्ट योगदान के लिए नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किया गया है? आंसर हो जाएगा Anita Gupta, Anita Gupta, option number C. हाल ही में बिहार के किस जिला में ड्रोन उद्योग को विकसित करने के लिए उत्पादन और रिसर्च अनुसंधान company L Aileron navigation private limited का उद्घाटन या फिर शुभारंभ किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, औरंगाबाद। हाल ही में बिहार के किस प्रोफेसर ने न्यूटन के फार्मूला बायोनॉमिकल थ्योरम को सुलझाया है? आंसर हो जाएगा professor R N Singh, professor R N Singh. हाल ही में बिहार इनोवे इन्वेस्टर्स मील का आयोजन कहां पर किया गया था? आंसर हो जाएगा option number A, Delhi. Delhi के प्रगति मैदान में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला के 40वें संस्करण में बिहार को कौन से पदक से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा स्वर्ण पदक, option number A correct answer हो जाएगा। भारत में कुल पंजीकृत इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या के अनुसार बिहार का देश में कौन सा स्थान है? बिहार का देश में कौन सा स्थान है? आंसर हो जाएगा चौथा यानी फोर्थ नंबर पे स्थान है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2021 में ओवर ओवरऑल रैंकिंग में बिहार का स्थान कौन सा है? बिहार का स्थान कौन सा है? तो ये सत्रहवां स्थान हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। भगवान बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी सोए हुए मुद्रा में मूर्ति का निर्माण कहाँ पर किया जा रहा है? तो ये बोध गया में किया जा रहा है, आंसर हमारा सी हो जाएगा। हाल ही में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बिहार के कितने पुलिस अधिकारियों को केंद्रीय गृह मंत्री पदक से सम्मानित किया गया है?
आंसर हो जाएगा सात, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को लक्ष्मी हरि स्मृति उपन्यास सम्मान 2022 के लिए चयनित किया गया है? 2022 के लिए चयनित किया गया है। आंसर हो जाएगा Vibha Rani, Vibha Rani option number C. हाल ही में बिहार के किस जिला से मुंडेश्वरी महोत्सव का आयोजन बिहार पर्यटन विभाग के द्वारा किया गया है? आंसर हो जाएगा Kaimur, option number B correct हो जाएगा। बिहार के किस जिला में लौह अयस्क के भंडार मिले हैं? आंसर हो जाएगा Jehanabad, option number D correct answer हो जाएगा। हाल ही में सीएम डिजिटल हेल्थ स्कीम को मंजूरी दिया गया है, इसके तहत कितने रुपए खर्च किए जाएंगे? आंसर हो जाएगा 300 करोड़ यहाँ पे रुपए जो है खर्च किए जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति ने देसी बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम और लिथियम आयन बैटरी से आर्मी के लिए एक इन्वर्टर बनाया है जिसे डीआरडीओ ने भी सर्टिफाइड किया है? आंसर हो जाएगा अभिजीत, अभिजीत उनका नाम है। हाल ही में राज्य के सभी सार्वजनिक गाड़ियों में सुरक्षा के लिए कौन सा बटन अनिवार्य कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा emergency button, option number A correct answer हो जाएगा। पूर्व मध्य रेलवे का कौन सा स्टेशन कमाई करने में पहले स्थान पर है? आंसर हो जाएगा Patna junction, option number A correct answer हो जाएगा। देश भर से काम के लिए विदेश जाने में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? आंसर हो जाएगा दूसरा यानी सेकंड स्थान है, बी इसका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के रामपुर चोरम थाना को देश के दस सर्वश्रेष्ठ थाने में शामिल किया गया है। यह बिहार के किस जिला में स्थित है? आंसर हो जाएगा option number B Arwal, Arwal option number B. हाल ही में हुई राज्य में पहली पक्षियों की जनगणना में राज्य में पक्षियों की कितनी प्रजाति पाई गई हैं? आंसर हो जाएगा 202, ऑप्शन नंबर सी। बिहार के किस पेय पदार्थ को शीतल पेय के रूप में लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाएगा option number D Neera, Neera option number D हो जाएगा। प्राचीन पाटलिपुत्र के अवशेष की जानकारी के लिए बिहार के किस स्थान पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा खुदाई का शुभारंभ किया गया है? खुदाई का शुभारंभ किया गया है म्यूजियम परिसर पटना, ऑप्शन नंबर सी। देश का साठवां इस्कॉन मंदिर का उद्घाटन हाल ही में कहां पर किया गया है?
आंसर हो जाएगा पटना में। कहाँ पे? पटना में। हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 10 अगस्त 2022 को आठवीं बार मुख्यमंत्री के पद की शपथ लिया है। नीतीश कुमार किस वर्ष पहली बार बिहार के मुख्यमंत्री बने थे? फर्स्ट टाइम पूछ रहा है। आंसर हो जाएगा 2000 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर ए। हाल के घोषणा अनुसार दहेज प्रथा और बाल विवाह के खिलाफ किसे ब्रांड एम्बेसडर जो है बनाया जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्कूली छात्र छात्राओं को, ऑप्शन नंबर डी। राज्य में वैशाली महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया गया है? कब से कब तक किया गया है? तो 14 से 16 अप्रैल 2022 तक ये किया गया है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। हाल ही में आयोजित हेमेन हेमेन ट्रॉफी पर बिहार के भागलपुर जिला ने कब्जा किया है। यह ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो यह जो आपका ट्रॉफी है क्रिकेट से संबंधित है, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे सी सही आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय पंचायती राज पुरस्कार 2022 के अंतर्गत अलग अलग कैटेगरी में बिहार को कुल कितने पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बारह, option number B correct answer हो जाएगा। सड़क हादसे में गोल्डन ओवर में अस्पताल पहुंचाने में बिहार का देश में कौन सा स्थान पर है? तो ये पंद्रहवें स्थान पर है, option number D correct answer हो जाएगा। हाल ही में बिहार के सीईएमएस प्रणाली को राष्ट्रीय स्तर पर अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस दिया गया है। सीएफएमएस का पूरा नाम क्या है? फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो आपका कॉम्प्रिहेंसिव फाइनेंस मैनेजमेंट सिस्टम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। किस कंपनी ने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी फंड के माध्यम से बिहार के सभी जिलों में मेदांता हॉस्पिटल की स्थापना की जाएगी? आंसर हो जाएगा PepsiCo, option number D correct हो जाएगा। किस जिला को वन डिजिटल वन प्रोडक्ट के तहत मखाना उत्पादन के लिए पीएम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? पीएम अवार्ड से, तो दरभंगा इसका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार को पोटास और क्रोमाइट खनिज के लिए या फिर खनिज के कितने ब्लॉक आवंटित किए गए हैं? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चार, याद रखेंगे चार। बिहार के चीनी मिलों में किस राज्य का मॉडल लागू हुआ होगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी महाराष्ट्र। क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र।
हाल ही में लॉन्च की गई बिहार स्टार्टअप पॉलिसी 2022 के अंतर्गत स्टार्टअप के लिए कितने लाख का सीड फंड दिया जाएगा? सीड फंड दिया जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 10 लाख। भारत के प्रसिद्ध फेलोशिप प्रधानमंत्री रिसर्च फेलो के लिए बिहार के किस छात्र का चयन किया गया है? आंसर हो जाएगा Shamshad Ashraf, option number D. हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा आयोजित कार्यक्रम विज्ञान सर्वत्र पूज्य के अंतर्गत बिहार के किस कॉलेज का चयन किया गया है? तो बिहार का जो चयन किया गया है CM CM science college, option number C correct हो जाएगा। बिहार का पहला ट्रैफिक पार्क किस जिले या फिर जिला में बनाने की घोषणा की गई है? आंसर हो जाएगा पटना जिला, option number A correct answer हो जाएगा। हाल ही में एक नई योजना के तहत बुनकरों को फ्रेमलू फ्रेमलूम की खरीद पर कितने प्रतिशत का अनुदान देने की घोषणा किया गया है? आंसर हो जाएगा नब्बे प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ए। किस वर्ष तक बिहार को कालाजार मुक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है? आंसर हो जाएगा option number D 2022, option number D हो जाएगा। I M F R 2021 के रिपोर्ट के अनुसार बिहार का वन आवरण कितना वर्ग किलोमीटर है? आंसर हो जाएगा तिहत्तर सौ अस्सी दशमलव सात नौ वर्ग किलोमीटर, याद रखेंगे। Popular front office of India नाम से आतंकी संगठन का बिहार के किस जिला में मुख्यालय खोला गया था? आंसर हो जाएगा Purnia, option number C correct answer हो जाएगा। हाल ही में नेशनल वाटर डेवलपमेंट अथॉरिटी की खोज से बिहार के किस तकनीकी संस्थान को बिहार की गंगा और झारखंड की स्वर्ण रेखा और दामोदर नदी को जोड़ने का प्रोजेक्ट दिया गया है? आंसर हो जाएगा option number B NIT Patna, याद रखेंगे एनआईटी पटना। आखिरी प्रश्न है, आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत बिहार के सभी अड़तीस जिलों में कब से कब तक बिजली महोत्सव का आयोजन किया गया था? आंसर हो जाएगा 25 से 30 जुलाई 2022 तक, याद रखेंगे आंसर सी हो जाएगा, आंसर सी हो जाएगा। तो आज हम इसी को यहीं तक कंप्लीट करते हैं, उसके बाद हम 201 से लेकर के 300 क्वेश्चन तक हम इसका कल वीडियो लाएंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अधिक से अधिक इस टाइम सपोर्ट कीजिए ताकि आप सभी लोग के लिए कुछ नया प्रयास किया जाए। तो वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं।
हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं जो आपका यहाँ पे स्पीडी का वार्षिकांक करंट अफेयर निकाला गया है बिहार स्पेशल का, आज हम इसी का देखेंगे। और ये आपका bihar current अफेयर है, इसका मैंने 200 क्वेश्चन कंप्लीट करा दिया था। आज हम देखेंगे इसका 201 से लेकर के 300 क्वेश्चन तक हम इसका वीडियो देखने वाले हैं। वीडियो को आप सब लोग शुरू से अंत देखिएगा। आज हो सके तो इसका टेलीग्राम ग्रुप बना दिया जाएगा और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया जाएगा, वहाँ पर पीडीएफ जो है इसको अपलोड कर दिया जाएगा। क्योंकि क्या है कि इसका अभी टेलीग्राम ग्रुप नहीं बना था, थोड़ा सा दिक्कत हो गया था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हम देख लेते हैं 201 से। चलिए 201 नंबर से हम देखेंगे। बोला कि हाल ही में बिहार को पहली बार राज्य और केंद्र शासित प्रदेश की श्रेणी में राष्ट्रीय एस एस एम ई अवार्ड 2022 का कौन सा पुरस्कार यहाँ पे दिया गया है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा द्वितीय पुरस्कार यहाँ पे दिया गया है, बी इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न देखते हैं। किस तिथि को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को, यानी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम आपात नंबर सेवा 112 का लोकार्पण जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर 202 का हो जाएगा 1 जून 2022 को। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को आईएमए का सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा मौसम वत्स। मौसम वत्स। हाल ही में बिहार के किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने सुपर फाइन कैल्शियम ऑक्साइड तैयार किया गया है, तैयार किया है जो पानी में मौजूद फ्लोराइड और आर्सेनिक को हटाने में उपयोगी और प्रभावी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी सही आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखेंगे 205 नंबर। ये आपका बोल रहा है कि हाल की घोषणा अनुसार बिहार सरकार बेघरों और गरीबों के रहने के लिए किसके नाम पर नज़र बसाएगा? तो किसके नाम पर यहाँ पे न, क्या बोलते हैं कि नगर बसाएगा? आंसर हो जाएगा उपयुक्त दोनों, नरेंद्र मोदी हो जाएगा और नीतीश कुमार हो जाएगा। किस तिथि को, किस तिथि से पूरे बिहार में सिंगल यूज प्लास्टिक और उससे बनी सामग्री पर पूर्णतः रोक लगा दी गई है? तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा 1 जुलाई 2022 को, 1 जुलाई 2022 को। राज्य में प्राकृतिक खेती के लिए कितने सालों तक एक विशेष अभियान चलाया जाएगा? देखिए एक विशेष अभियान की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो यह हमारा हो जाएगा 3 साल, यानी ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। आगे प्रश्न है, किस योजना के तहत राज्य के किसान ओला उबर के तर्ज पर ट्रैक्टर समेत अन्य कृषि यंत्रों की बुकिंग कर सकेंगे? यंत्रों की बुकिंग कर सकेंगे तो ये हो जाएगा मुख्यमंत्री हरित कृषि संयंत्र योजना, इसका सही आंसर हो जाएगा।
हाल ही में बिहार के कृषि वैज्ञानिकों द्वारा विकसित की गई सबौर कृष्णकली किस सब्जी की नई प्रजाति है? कौन सी सब्जी की नई प्रजाति है? आंसर हो जाएगा बैगन, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में नौवीं सीनियर राष्ट्रीय रग्बी प्रतियोगिता के फाइनल में बिहार ने किस राज्य को हरा करके खिताब पर कब्जा किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पश्चिम बंगाल। क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। हाल ही में बिहार के किस योजना को केंद्र ने मॉडल के रूप में स्वीकार कर लिया है? देखिए मॉडल के रूप में यहाँ पे स्वीकार कर लिया है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, भिक्षावृत्ति निवारण योजना हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। हाल ही में बिहार के किस जिला में एक शूटिंग रेंज विकसित करने की योजना जो है बनाई जा रही है? शूटिंग रेंज, देखिए शूटिंग रेंज की बात करते हैं तो ये आपका जमुई जिला हो जाएगा, option number B correct answer हो जाएगा। हाल ही में बिहार लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष जो है किसे चुना गया है? तो ये किसे बनाया गया है दोस्तों? तो Atul Prasad, Atul Prasad option number A. देखिए आगे प्रश्न है कि बिहार में किस शिक्षक का चयन तंजानिया में शिक्षा के नवाचार के लिए किया गया है? देखिए नवाचार के लिए किया गया है दोस्तों, तो अजीत कुमार प्रभाकर हो जाएगा, बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, हाल ही में पटना उच्च न्यायालय के प्रथम महिला जज का निधन हो गया है, उनका नाम क्या है? तो देखिए उसका नाम की अगर हम बात करते हैं तो इंदु प्रभा सिंह हो जाएगा, इंदु प्रभा सिंह। बिहार के नगर निगम के सफाई के ब्रांड एम्बेसडर कौन है जिन्हें सम्मानित किया गया है? जिन्हें सम्मानित किया गया है तो Sanjay Mishra, Sanjay Mishra option number C. Bihar की टेक्सटाइल और लेदर नीति मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा कब लॉन्च की गई है? तो ये कब लॉन्च किया गया है? तो 8 जून 2022 को ये लॉन्च किया गया है। बी इसका आंसर हो जाएगा, आप इसको याद रखेंगे। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति ने मानव रहित विमान का एक मॉडल तैयार किया है? मानव रहित, तो आंसर हो जाएगा Sawet Akhtar, Sawet Akhtar option number A. Rajya Sabha के लिए बिहार से कितने प्रत्याशी निर्वाचित घोषित किए गए हैं? आंसर हो जाएगा 5, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में M B I, M B I sorry S B I माफ कीजिएगा, एस बी आई के मैनेज, मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में चयनित आलोक चौधरी बिहार के किस जिला से संबंधित हैं? तो ये जो आपके संबंधित है दोस्तों, आंसर याद रखेंगे समस्तीपुर, ऑप्शन नंबर सी।
हाल ही में पुनः निर्मित गांधी सेतु का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है आपका नीतीश कुमार के द्वारा और नितिन गडकरी के द्वारा। आंसर हमारा यहाँ पे उपयुक्त दोनों सही हो जाएगा। हाल ही में बिहार के पूर्वी चंपारण जिला में शुरू की गई गार्जियन ऑफ चंपारण अभियान जो है किससे संबंधित है? तो देखिए ये जो आपका अभियान है वृक्ष संरक्षण से संबंधित है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। हाल ही में बावन वर्ष के लंबे समय बाद उत्तर कोयला जलाशय योजना के निर्माण को मंजूरी दिया गया है। इसके लिए केंद्र सरकार के द्वारा कितने करोड़ रुपए स्वीकृत की गई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ अड़तीस करोड़, यानी बी इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे है, हाल ही में जमशेदपुर में आयोजित चौथी इंडिया ओपन जैवलिन थ्रो प्रतियोगिता में बिहार के किस खिलाड़ी ने कांस्य पदक जीता है? तो बिहार के कौन से खिलाड़ी ने जीता है? तो Nisha Kumari, option number C सही आंसर हो जाएगा। मशरूम उत्पादन में बिहार देश में कौन से स्थान पर पहुंच गया है? बिहार जो है देश में कौन से स्थान पर पहुंच गया है? आंसर हो जाएगा पहले स्थान, यानी फर्स्ट रैंक यहाँ पे उसका है, तो आप इसको भी अच्छे से याद रखेंगे। अब आते हैं ट्वेंटी सिक्स नंबर पे, बिहार में पहली बार गंगोत्सव का आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? तो दोस्तों ये किया जाएगा दो हज़ार तेईस में, दो हज़ार तेईस ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में बिहार के किस वैज्ञानिक को विशिष्ट वैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा अनिल कुमार सिंह, अनिल कुमार सिंह। हाल ही में बिहार के किस जिला में बिहार पशु विज्ञान विश्वविद्यालय का शिलान्यास मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पटना, याद रखेंगे पटना। हाल ही में अट्ठासी वर्षों बाद बिहार के किन दो स्थानों के बीच पहली बार ट्रेन परिचालन की शुरुआत जो है की गई है? आंसर हो जाएगा मधुबनी से Saharsa, option number D correct answer हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस वैज्ञानिक ने तीन नए चुंबकीय नैनो पदार्थ की संरचना की खोज किया है? आंसर हो जाएगा राकेश कुमार। क्या हो जाएगा? राकेश कुमार। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दो हज़ार बाईस के लिए बिहार के कितने शिक्षकों का चयन जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छः, छः लोगों को यहाँ पे चयन किया गया है। बिहार के किस व्यक्ति को मरणोपरांत साहित्य अकादमी अनुवाद पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है? आंसर हो जाएगा शिखा गोयल। क्या हो जाएगा? शिखा गोयल। बिहार के किस जिला में पाँच सौ पचास करोड़ की लागत से निर्मित पेप्सी बॉटलिंग प्लांट का उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा किया गया है?
आंसर हो जाएगा बेगूसराय। क्या हो जाएगा? बेगूसराय। हाल ही में केंद्र सरकार ने वन डिजिटल वन प्रोडक्ट के तहत बिहार के किस उत्पाद को प्रधानमंत्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? प्रधानमंत्री के अवार्ड से, तो ये आपका मखाना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मखाना, याद रखेंगे। रोको टोको और फोटो अभियान बिहार के किस विभाग के द्वारा चलाया जा रहा है? तो आप सभी लोग याद रखेंगे, यह आपका पुलिस विभाग हो जाएगा, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को India book of world record से सम्मानित किया गया है? तो हम इसका ऑप्शन देख लेते हैं। कुछ इस प्रकार से आपका यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, तो सही आंसर हो जाएगा Murli Manohar Srivastava, option number A. आगे हमारा प्रश्न है, हाल ही में किस वर्ग के लोगों के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मिशन आत्मनिर्भर अभियान शुरू किया गया है? आत्मनिर्भर, आंसर हो जाएगा महिला वर्ग। किसके लिए? महिला वर्ग के लिए। हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को साहित्य भूषण पुरस्कार 2021 के लिए चुना गया है? 2021 के लिए चुना गया है, तो आंसर हो जाएगा हमारा Shivdayal, option number C. Bihar का पहला पेटेंट सेल किस जिला में खोलने की घोषणा की गई है? तो ये जो खोलने की घोषणा है दोस्तों, ये आपका पटना जिला में यहाँ पे घोषणा किया गया है, ऑप्शन नंबर बी। बिहार में देश का पहला ग्रीनफील्ड एथेनॉल प्लांट का उद्घाटन 30 अप्रैल 2022 को किसके द्वारा किया गया था? तो ये किसके द्वारा किया गया था? तो नीतीश कुमार के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे हमारा प्रश्न है कि बिहार पुलिस में बाल सिपाहियों की नियुक्ति के लिए उम्र सीमा क्या रखी गई है? देखिए उम्र सीमा की अगर हम बात करते हैं तो 12 से 18 वर्ष रखा गया है, सी इसका आंसर हो जाएगा। पटना में नवनिर्मित इस्कॉन टेम्पल का उद्घाटन कब किया गया है? देखिए इसका उद्घाटन जो है दोस्तों 3 मई 2022 को किया गया है, बी इसका आंसर हो जाएगा। केंद्र सरकार की अमृत सरोवर योजना के तहत बिहार के कितने तालाबों का चयन अमृत सरोवर के रूप में विकसित करने के लिए किया गया है? आंसर हो जाएगा अट्ठास सॉरी अट्ठाईस अट्ठाईस सौ पचास हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। किस रोग के उन्मूलन में बेहतर प्रदर्शन के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा बिहार को सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा मलेरिया, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में बिहार के किस जिला को प्रधानमंत्री पुरस्कार के अंतर्गत प्रथम पुरस्कार से सम्मानित जो है किया गया है? देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पटना, याद रखेंगे पटना। यूनेस्को ने लुप्त प्राप्त विश्व विरासत की सूची में लंगट सिंह कॉलेज की वेधशाला को जगह दिया है, यह बिहार के किस जिला में स्थित है?
तो ये आपको देखने को मिलता है मुजफ्फरपुर में। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे प्रश्न है, बिहार के किस स्थान पर स्पोर्ट्स साइंस सेंटर खोलने की घोषणा की गई है? तो ये आपको खोलने की जो घोषणा है राजगीर में किया गया है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 23 अप्रैल 2022 को वीर कुंवर सिंह की जयंती पर एक साथ कितने तिरंगा लहराकर विश्व रिकॉर्ड बनाया गया है? आंसर हो जाएगा अठहत्तर हजार से अधिक यहाँ पे तिरंगा लहराया गया है। डी इसका उत्तर हो जाएगा। थोड़ा बहुत बाहर आवाज़ आ रहा होगा तो इसको आप इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। चलिए, हाल ही में डाक विभाग ने बिहार के किस व्यक्ति के नाम पर पाँच रुपए का डाक टिकट जारी किया है? देखिए पाँच रुपए का जो डाक टिकट है दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा 49 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राजन कुमार, राजन कुमार। हाल ही में बिहार के किस जिला के डेयरी प्रोडक्ट को मोस्ट स्टेट ब्रांड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पटना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हाल ही में गुवाहाटी में आयोजित जूनियर नेशनल बालिका फुटबॉल चैंपियनशिप अंडर 17 में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? देखिए बिहार को जो स्थान मिला है यह आपका सेकंड यानी दूसरा स्थान मिला है, ऑप्शन नंबर बी। पावापुरी में स्थित वर्धमान आयुर्विज्ञान संस्थान का नाम बदल करके क्या रखा गया है? देखिए इसका जो नाम रखा गया है भगवान महावीर आयुर्विज्ञान संस्थान रखा गया है। बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे प्रश्न है, हाल ही में सिविल सेवा दिवस के अवसर पर बिहार के किस अधिकारी को प्रधानमंत्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? देखिए इसका आंसर हो जाएगा आनंद किशोर, आनंद किशोर। राज्य का पहला ऑक्सीजन पार्क किस जिले में स्थापित किया जाएगा? देखिए जो आपका ये ऑक्सीजन पार्क है दोस्तों, ये आपका गोपालगंज में स्थापित किया जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। किस बैंक के द्वारा मेरा गांव मेरा बैंक पहल जो है शुरू किया गया है? आंसर हो जाएगा भारतीय state bank, option number D correct answer हो जाएगा। हाल ही में मुख्यमंत्री समेकित चौर विकास योजना के तहत बिहार में किस चीज के उत्पादन को बढ़ाने के लिए योजना जो है बनाई गई है? आंसर हो जाएगा मछली पालन के लिए, याद रखेंगे मछली पालन के लिए। राज्य के कितने थाने में महिला हेल्प डेस्क की शुरुआत जो है की जाएगी? आंसर हो जाएगा 500। 500 यहाँ पे थाने में देखा जाए तो महिला डेस्क की शुरुआत यहाँ पे किया जाएगा। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे प्रश्न हमारा है कि महिलाओं का सर्वाधिक टीकाकरण करने में बिहार का देश में कौन सा स्थान जो है आया है? तो इसका जो स्थान आया है तीसरे नंबर पे है स्थान, option number D. Centre for monitoring Indian economy के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार ग्रेजुएट बेरोजगारी के मामले में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो ये मिला है तीसरा स्थान, ऑप्शन नंबर सी।
हाल ही में राज्य के सरकारी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में उन्नयन करने हेतु राज्य के श्रम संसाधन विभाग ने किस कंपनी के साथ समझौता तकिया है, यानी समझौता जो है किया है या कराया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों option number A, Tata technology. आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। बिहार में टीबी मरीजों के परिजनों को भी टीबी रोधी दवा की दवा दिया जाएगा। इस अभियान की शुरुआत कितने जिलों में की जाएगी? देखिए ये जो है आपका ग्यारह जिलों में ये अभियान किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। बिहार में बाल तस्करी और बच्चों का पलायन रोकने के लिए राज्य में एक मानक संचालन प्रक्रिया तय किया जाएगा। यूनिसेफ की मदद से राज्य की कौन से संस्थान इस पर रिसर्च जो है कर रही है? तो ये रिसर्च जो है आपका चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय कर रहा है, ऑप्शन नंबर सी। भारत सरकार के द्वारा जारी आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार बिहार में सालाना प्रति व्यक्ति आय में कितने करोड़ या फिर कितने रुपए की बढ़ोतरी जो है हुआ है? तो कितने रुपए का बढ़ोतरी हुआ है? तो ये आपका हो जाएगा बारह सौ इक्कीस रुपये का, ऑप्शन नंबर ए। प्रधानमंत्री आवास योजना को पूरा करने में बिहार को देश में कौन सा स्थान मिला है? तो जो बिहार को स्थान मिला है तीसरा स्थान मिला है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। हाल ही में नीति आयोग द्वारा दिसंबर 2000, तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा पैंसठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मुजफ्फरपुर। थोड़ा सा देखिए बाहर बहुत ज़्यादा शोर हो रहा है, पता नहीं आपको सुनाई दे रहा है कि नहीं, इसको आप इग्नोर कीजिएगा अगर आपको सुनाई दे रहा है तो ठीक है। विधानसभा शताब्दी स्मृति स्तंभ का जो उद्घाटन है किसके द्वारा किया गया है? आंसर हो जाएगा option number B, Narendra Modi के द्वारा यह किया गया है, आप इसको याद रखेंगे। बिहार के किस जिला में कैम्बोडिया के अंकोर वाट मंदिर से लगभग 220 फीट ऊंचा विराट रामायण मंदिर का निर्माण जो है किया जा रहा है? आंसर हो जाएगा पूर्वी चंपारण, आप सभी लोग याद रखेंगे। आंसर इसका सी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे हम प्रश्न देख लेते हैं आपका दो सौ उनसठ नंबर। बिहार के किस जिला में केंद्र सरकार की सहायता से अक्षय ऊर्जा भवन का निर्माण यहाँ पे किया जा रहा है? यह एनर्जी कंजर्वेशन कोड के बारे में जानकारी मिलेगी। आंसर हो जाएगा पटना, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार के किस कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा रंगीन फूलगोभी की प्रजाति की शुरुआत जो है किया गया है? आंसर हो जाएगा राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय समस्तीपुर, ऑप्शन नंबर ए। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस जिला के वाटर टेस्टिंग लैब को राष्ट्रीय स्तर की मान्यता प्रदान की गई है?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भागलपुर। याद रखेंगे भागलपुर। किस जिले के राकेश रंजन को राष्ट्रपति पदक के लिए चुना गया है? राष्ट्रपति पदक के लिए चुना गया है। आंसर हो जाएगा पूर्णिया। याद रखेंगे पूर्णिया। रेल बजट में इस बार पटना को कितने वंदे भारत ट्रेन की सौगाती जो है मिली है? आंसर हो जाएगा दो। याद रखेंगे दो, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में प्रसिद्ध पुस्तक ऑपरेशन खुकरी का हिंदी संस्करण का जो विमोचन है किसके द्वारा किया गया है? तो यह किया गया है तार किशोर प्रसाद के द्वारा, तार किशोर प्रसाद। बिहार के कितने जिलों में पर्यटन केंद्र खोलने की घोषणा की गई है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अड़तीस। याद रखेंगे अड़तीस इसका सही आंसर हो जाएगा। बिहार के किस जिला के नवीन नवीनगर में पाँच सौ उनसठ मेगावाट की बिजली उत्पादन की यूनिट जो है तैयार किया गया है? याद रखेंगे सभी लोग। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा औरंगाबाद। क्या हो जाएगा? औरंगाबाद। बिहार के किस महिला को ग्लोबल, ग्लोबल स्कॉलर अवार्ड के लिए चुना गया है? आंसर हो जाएगा अंजलि यादव। क्या हो जाएगा? अंजलि यादव। बिहार के किस भाषा के साहित्यकार लिली रे का निधन हो गया है? लिली रे, देखिए ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मैथिली। क्या हो जाएगा? मैथिली। बिहार निवासी मनन कुमार मिश्रा लगातार छठी बार काउंसिल ऑफ इंडिया के चेयरमैन चुने गए हैं। यह बिहार के किस जिला के निवासी हैं? देखिए इसके आंसर की अगर हम बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गोपालगंज। क्या हो जाएगा? गोपालगंज। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। चलिए आगे है, बिहार में हाल ही में लॉन्च की गई हीट कोविड एप्लीकेशन किसके द्वारा तैयार किया गया है? आंसर हो जाएगा बेल्ट्रॉन। याद रखेंगे बेल्ट्रॉन। हाल ही में बिहार के किस छात्र को गूगल के द्वारा हॉल ऑफ फेम से सम्मानित किया गया है? देखिए हॉल ऑफ फेम तो Rituraj Chaudhary, Rituraj Chaudhary option number B. 26 जनवरी 2022 को आयोजित गणतंत्र दिवस में किस विभाग की झांकी को प्रथम स्थान मिला है या फिर प्रथम स्थान दिया गया है? देखिए इसके आंसर की बात करते हैं तो बिहार शिक्षा परियोजना परिषद हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। बिहार के सड़कों के नेटवर्क में कितने प्रतिशत का यहाँ पे विस्तार हुआ है? कितने प्रतिशत का? देखिए आठ परसेंट का यहाँ पे विस्तार हुआ है, बी इसका आंसर हो जाएगा। बिहार के ग्रामीण इलाकों में डिजिटल सेवाओं की पहुंच समान बनाने के लिए भारतीय रेलवे के द्वारा राज्य में कितने डाटा सेंटर की स्थापना की जाएगी? आंसर हो जाएगा आठ, आठ यानी ऑप्शन नंबर डी।
हाल ही में किस चीज़ की होम डिलीवरी के लिए जल का फल डॉट कॉम नामक एक नई वेबसाइट और मोबाइल एप्लीकेशन जो है बनाई गई है? मोबाइल एप्लीकेशन और एक नया साइट बनाया गया है, तो ये आपका मछली के लिए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप याद रखेंगे। चलिए आगे प्रश्न है कि देश में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पार्टनरशिप मोड में सौ सैनिक स्कूल खोले जाएंगे, इनमें से बिहार में कितने सैनिक स्कूल जो है खोले जाएंगे? देखिए बिहार की अगर हम बात करते हैं तो हमारा सही आंसर हो जाएगा नौ, नौ यानी ऑप्शन नंबर सी इसका उत्तर हो जाएगा। केंद्र सरकार के द्वारा कैमूरांचल को बिहार का दूसरा टाइगर रिजर्व के रूप में घोषित किया गया है। यह बिहार के किस जिला में फैला हुआ है? तो यह बिहार के आपका कैमूर हो जाएगा और रोहतास हो जाएगा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। हाल ही में बिहार के मुजफ्फरपुर जिला के बाद बिहार का दूसरा कंटेनर केबिन आधारित पी एस पी एस एस किस जिला में शुरू किया गया है? ये आपका शुरुआत किया गया है पटना जिला। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बिहार के किस पर्यटन स्थल पर राज्य का पहला व्याख्यान केंद्र बनकर तैयार हो गया है? देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका जू सफारी राजगीर हो जाएगा। आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी जलमार्ग परियोजना के तहत बिहार का कौन सा शहर पहली बार अंतर्राष्ट्रीय जलमार्ग से जुड़ा गया है? तो इसका ऑप्शन की अगर हम बात करते हैं तो हमारा इस प्रकार से ऑप्शन दिया गया है 89 का। तो देखिए ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पटना, याद रखेंगे पटना, ठीक है। आगे प्रश्न है, हाल ही में पटना हाईकोर्ट में मुकदमों की सुनवाई को किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लाइव किया जाएगा? तो ये जो आपका लाइव की बात किया गया है दोस्तों, आपका यूट्यूब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। दिल्ली में आयोजित डायटम डायटम मिसेज इंडिया प्रतियोगिता में बिहार की किस महिला को गुडविल अचीवर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा आरती सुमन चौधरी, आरती सुमन चौधरी। महिला स्वाभिमान विशेष शस्त्र शस्त्र बल का मुख्यालय बिहार के किस जिले में स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा आपका पश्चिम चंपारण में, Paschim Champaran option number C. Dedicated dedicated freight corridor पर रेलवे संचालन के लिए बिहार के किस जिला में हाई स्पीड इंजन का यहाँ पर निर्माण किया जा रहा है? तो आंसर हो जाएगा मधेपुरा, ऑप्शन नंबर डी इसका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में बिहार के कितने साइकिलिंग खिलाड़ी का चयन खेलो इंडिया कार्यक्रम के तहत किया गया है? आंसर हो जाएगा चार, ऑप्शन नंबर बी। हाल ही में बिहार के सबौर कृषि विश्वविद्यालय के द्वारा सबौर वन नामक किस सब्जी के उन्नत किस्म का इलाज जो है किया गया है?
आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, परवल इसका सही उत्तर हो जाएगा। बिहार के किस व्यक्ति को राष्ट्रीय प्रेरणा दूत अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा आदित्य कुमार। क्या हो जाएगा? आदित्य कुमार। हाल ही में बिहार के किस जिला में स्थित उदयगिरी पर्वत श्रृंखला में दो प्राचीन गुफाएं मिली हैं? तो दो प्राचीन गुफाएं मिली हैं तो ये आपका नालंदा इसका सही उत्तर हो जाएगा। बिहार के किस जिला में राज्य का पहला तैरता हुआ सौर पावर प्लांट बनकर तैयार हो गया है? देखिए ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दरभंगा इसका सही उत्तर हो जाएगा। बिहार के किस जिला में हाइड्रोपोनिक्स विधि से खेती की शुरुआत जो है किया गया है? देखिए इसका उत्तर हो जाएगा भोजपुर। क्या हो जाएगा? भोजपुर इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा। आखिरी प्रश्न है हमारा 300 नंबर, जमुई की विधायक श्रेयसी सिंह ने पंजाब के पटियाला में आयोजित चौंसठवीं नेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक यहाँ पे जीता है? आंसर हो जाएगा स्वर्ण पदक, ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों यहीं पर हमारा वीडियो समाप्त होता है। कल हम देखेंगे इसका 301 से लेकर के 400 क्वेश्चन। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही।